हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो आप सभी लोगों को पता है कि कल जो है TGT/PGT का विज्ञापन जारी कर दिया गया है और आज से जो है उसका आवेदन भी शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन जो छात्र हैं वो इस विज्ञापन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा नाराज हैं और उसका कारण सिर्फ एक है, वो है पदों की संख्या। यानी जितने छात्रों ने ये उम्मीद की थी कि अब की बार तदर्थ शिक्षकों का मामला चल रहा है, बहुत ज़्यादा जो है वैकेंसी आने की उम्मीद है। खासतौर पर यहाँ पर अगर मैं पीजीटी की बात करता हूँ तो पीजीटी में छात्रों की संख्या बहुत ज़्यादा कम है। ऐसे में छात्र जो है काफ़ी ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा परेशान हैं और वहीं पर कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसकी वैकेंसी नहीं आई है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्या है अपडेट। सबसे पहले तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले आप देख सकते हैं आज के हर एक न्यूज़पेपर में इसके बारे में दिया गया है कि टीजीटी और पीजीटी के इकतालीस पदों के लिए आवेदन आज से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी के इकतालीस पदों पर भर्ती के लिए बुधवार को विज्ञापन जारी कर दिया है। TGT/PGT भर्ती 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बृहस्पतिवार से शुरू होगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 3 जुलाई और पूरी तरह से भरे गए फॉर्म 9 जुलाई तक स्वीकार किए जाएंगे, जबकि ऑनलाइन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 6 जुलाई है। चयन बोर्ड प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी के पैंतीस सौ उनतालीस और पीजीटी के 624 पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसमें हिंदी व अंग्रेजी विषय के टीजीटी के सर्वाधिक पाँच सौ सतहत्तर, पाँच सौ सतहत्तर पद शामिल हैं। विज्ञान में 540 व गणित में 533 पद हैं। पीजीटी के 18 विषयों में सर्वाधिक 85 पद हिंदी विषय के हैं। वहीं टीजीटी बालक वर्ग में बत्तीस सौ तेरह व बालिका वर्ग में 326 और पीजीटी में बालक वर्ग में पाँच सौ उनचास व बालिका में 75 पद हैं। तो आप यहां देख सकते हैं बालिका के पद जो हैं थोड़े से कम यहां पर दिखाए गए हैं। और साथ ही साथ अगर बात करें तो जितनी वैकेंसी, यानी लोग कह रहे थे कि सत्ताईस हजार वैकेंसी की मांग, फिलहाल सत्ताईस हजार नहीं, हालांकि ये बात भी पता था कि पाँच हजार पद जो है कम से कम आने ही चाहिए, लेकिन बीच में मुझे लग रहा है समायोजन जो हुआ, कुछ पदों को जोड़ दिया गया वहां पर, इस वजह से जो है यहाँ पर पदों की संख्या काफी ज्यादा कम हो चुकी है। इसी को लेकर के जो छात्र हैं वो काफी ज्यादा नाराज हैं और निराश भी हैं। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं और भी चीजों के बारे में। यहाँ पर सब दिया गया किस पद, किस, किसमें जो है किस विषय में कितने जो है पद हैं। अंग्रेजी में पाँच सौ सत्तावन, हिंदी में पाँच सौ सत्तावन, ऐसे ही पूरा यहाँ पर लिस्ट दिया गया है। टीजीटी में गृह विज्ञान एक सौ उन्यासी, कला एक सौ अड़तालीस, शारीरिक शिक्षा एक सौ सत्तर, संगीत गायन में मात्र तेईस पद हैं, वहीं उर्दू में मात्र तेरह और संगीत वादन में दस पद हैं। पीजीटी की अगर हम बात करते हैं तो पीजीटी में जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो पद है वो आपकी हिंदी में पचासी पद, वहीं पर नागरिक शास्त्र के पैंतीस हैं, भौतिक विज्ञान के चालीस हैं और गणित के मात्र बाईस पद हैं। ऐसे ही आप देख सकते हैं जो भी आपका सब्जेक्ट हो कि किसमें कितने पद जो है यहाँ पर शामिल किए गए हैं। वहीं पर हम बात करते हैं rrb ntpc की परीक्षा को लेकर के। जैसा कि आपको पता है कि प्रयागराज जोन की जो परीक्षा है वो पंद्रह जून से शुरू हो रही है। पंद्रह, सोलह, सत्रह, तीन दिन इसकी परीक्षा होने वाली है। उसके admit card के बारे में यहाँ बता दिया गया है कि ग्यारह तारीख को आपका admit card जारी, जारी होगा और एक लाख छियालीस हजार नौ सौ तिरसठ यानी तकरीबन एक लाख सैंतालीस हजार जो परीक्षार्थी हैं वो परीक्षा देंगे। रेलवे भर्ती बोर्ड rrb की नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी की लेवल दो, तीन व पाँच की परीक्षा पंद्रह से सत्रह जून के बीच होगी। लगभग डेढ़ लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे। इसके लिए ग्यारह जून से ऑनलाइन प्रवेश पत्र rrb की वेबसाइट से डाउनलोड किए जा सकेंगे।
यह परीक्षा यूपी के अलावा उत्तराखंड और मध्य प्रदेश में भी होगी। प्रस्तुत है दैनिक जागरण की रिपोर्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ अट्ठानवे rrb इलाहाबाद के परीक्षार्थी हैं। पंद्रह से सत्रह जून तक परीक्षा होने वाली है। वहीं पर हम बात करते हैं एक और बड़ी अपडेट के बारे में। यहाँ लिखा है कि rrb परीक्षार्थियों के लिए चलेगी स्पेशल ट्रेन। रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ली जाने वाली non technical popular category ntpc के कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी टू के अभ्यर्थियों के लिए रेलवे द्वारा 13 जून को स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। उत्तर मध्य रेलवे द्वारा इसकी समय सारणी बुधवार को जारी कर दी गई है। स्पेशल ट्रेन का संचालन आगरा कैंट से पटना के बीच प्रयागराज जंक्शन के रास्ते होगा। तेरह जून को गाड़ी संख्या जीरो चार एक सात पाँच आगरा कैंट से रात आठ बजे चलकर मथुरा, कासगंज, कन्नौज, कानपुर के रास्ते चलकर सुबह सात पचास बजे प्रयागराज जंक्शन जाएगी। पाँच मिनट के ठहराव के बाद ट्रेन साढ़े तीन बजे पटना पहुंच जाएगी। वापस जीरो चार एक सात छः पटना से पंद्रह जून। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ स्पेशल ट्रेन के बारे में बात की गई है। हालांकि जो सेंटर है वो काफ़ी अलग अलग हैं, छात्रों के काफ़ी दूर भी हैं, किसी ना किसी तरीके से छात्रों को जो है इसको मैनेज करना ही होगा। वहीं पर बात करते हैं अपनी अगली बड़ी अपडेट के बारे में। तो जो अगली बड़ी अपडेट है वो है aided junior bharti को लेकर के। संशोधित होगा एडेड जूनियर हाई स्कूल में भर्ती का परिणाम। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापकों के पंद्रह सौ चार और प्रधानाध्यापकों के तीन सौ नब्बे पदों पर भर्ती के लिए दोबारा किया जाएगा। परीक्षा की कापियों का मूल्यांकन दोबारा किया जाएगा। प्रमुख सचिव दीपक कुमार ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी को परीक्षा परिणाम का पुनर्मूल्यांकन कराते हुए संशोधित परीक्षाफल घोषित करने के आदेश दिए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत बड़ी अपडेट जो यहाँ पर आ चुकी है कि इसमें जो है संशोधन अभी जो है परिणाम में होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे धांधलियों की बात की जा रही थी। आपने देखा होगा कोठार की चाबी गायब थी, पहले कोठार की चाबी ढूंढी गई, उसके बाद इसको कमेटी जो है इसको जांच भी कर रही थी, बहुत सारे काम इसमें हुए हैं। अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में भर्ती के लिए 17 अक्टूबर 2021 को परीक्षा आयोजित की गई थी और परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने 15 नवंबर को परिणाम घोषित कर दिया। सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में शामिल दो लाख इकहत्तर हजार छियासठ अभ्यर्थियों में से पैंतालीस हजार दो सौ सत्तावन और प्रधानाध्यापक भर्ती में चौदह हजार नौ सौ अट्ठाईस अभ्यर्थियों में से सत्रह सौ बाईस अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए। अनारक्षित वर्ग में पैंसठ प्रतिशत और आरक्षित वर्ग में साठ प्रतिशत अंक पाने वाले अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया था। चयन परिणाम आने के बाद कुछ अभ्यर्थियों ने कम अंक मिलने का दावा करते हुए हाईकोर्ट में याचिकाएं दाखिल कर दी। हाईकोर्ट के आदेश पर शासन ने बारह अप्रैल को एक समिति का गठन करते हुए आपत्तियों की जांच कराई तो पाँच सौ इकहत्तर शिकायतों में से एक सौ बत्तीस सही पाई गई। इसकी रिपोर्ट भेजते हुए परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने शासन से मार्गदर्शन मांगा था। अब प्रमुख सचिव दीपक कुमार ने आंतरिक समिति का गठन करते हुए संपूर्ण परीक्षा परिणाम का पुनर्मूल्यांकन कराने और संशोधित परीक्षा फल घोषित करने की जो है यहाँ पर निर्देश दिए हैं। तो आप देख सकते हैं एक बड़ी खबर जो है ब्रेकिंग न्यूज समझ लीजिए आपकी aided junior bharti को लेकर आया है कि आपका जो परिणाम है अब वो संशोधित होगा और फिर से पुनर्मूल्यांकन होगा। पहले भी शिक्षक भर्ती में हो चुकी है गड़बड़ी। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की परीक्षाओं में पहले भी गड़बड़ी के मामले सामने आए हैं। अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा गड़बड़ी की शिकायतें आई थी। जांच में पता चला था कि दो अभ्यर्थियों को बिना परीक्षा दिए पास कर दिया गया और इक्कीस अभ्यर्थियों को फेल होने के बाद भी पास कर दिया गया। तो चाहे कोई भी भर्ती हो, शिक्षक से रिलेटेड अगर भर्ती है तो वहां पर कहीं ना कहीं दिक्कतें सामने आज तक आई ही आई हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस मामले में तत्कालीन सचिव डॉक्टर सुत्ता सिंह को निलंबित भी कर दिया गया था। इसके अलावा एक अभ्यर्थियों की कॉपी बदले जाने और एक अन्य अभ्यर्थी के अंक बढ़ाए जाने के मामला भी सामने आया था। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। अगली अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हैं, uppsc की तरफ से आज जो है आवेदन शुरू किए जाएंगे। देखते हैं कौन सी अपडेट है यहाँ पर। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से विभिन्न पदों पर सीधी भर्ती की जानी है। इसका विस्तृत विज्ञापन 9 जून को आयोग की वेबसाइट पर जारी किया जाएगा और इसके साथ ही बृहस्पतिवार से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। यानी आज ही विज्ञापन आएगा और आज ही ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 6 जुलाई और आवेदन करने की अंतिम तिथि 9 जुलाई निर्धारित की गई है। आयोग की ओर से उत्तर प्रदेश मूल्यांकन प्रभाग, राज्य नियोजन संस्थान लखनऊ के तहत संयुक्त निदेशक, उत्तर प्रदेश संस्कृत विभाग के तहत मुद्रा शास्त्र अधिकारी, उत्तर प्रदेश चिकित्सा शिक्षा विभाग के तहत प्रोफेसर कम प्रिंसिपल आदि के पदों पर जो है भर्ती यहाँ पर की जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं। वहीं पर पीसीएस के चार परीक्षा केंद्रों के नाम भी संशोधित किए गए हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से 12 जून को पीसीएस 2022 की परीक्षा आयोजित की जाएगी। आयोग ने चार परीक्षा केंद्रों के नाम या पते में आंशिक रूप से संशोधन किया है। संशोधन के बाद केंद्रों की जो लिस्ट जारी की गई उसके अनुसार Masco public school Dhanaura road. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर ये आपके काम की चीज है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चार जो परीक्षा केंद्र हैं उनके नाम जो है संशोधित किए गए हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल के लिए आज के लिए तो इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप सभी लोग वीडियो को जरूर लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आप सभी लोगों को घर बैठे सारी अपडेट बिल्कुल सही तरीके से और सही समय पर मिल सके। बाकी अगर कोई और अपडेट आती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।